जय गुरुदेव, जय श्री राम। आज हम आपको तिलक वशीकरण मंत्र बता रहे हैं, जो कि इस प्रकार से है। किसी भी चौराहे या तिराहे से धूल लेकर उसे सिंदूर में मिला देना है। ये चौराहे से जो धूल लानी है, वह शुक्रवार को लानी है, शाम के समय, और कोई टोके नहीं। फिर ये जो मंत्र बताया जा रहा है, इसको 108 बार बोलकर फूंक मारनी है और अपने मस्तक पर तिलक लगा लेना है, जब भी प्रयोग करना हो। इस मंत्र का प्रयोग आप मिठाई या बतासे पर भी कर सकते हैं। मंत्र में जहाँ अमुक शब्द आया है, वहाँ पर उसका नाम लेना है, जिसमें आपको मोहित करना है या वश में करना है या सम्मोहित करना है। यदि प्रतिदिन आप इसको प्रयोग करते हैं तो वह व्यक्ति सम्मोहित हो जाएगा और आपके कहे अनुसार बात मानेगा। मंत्र इस प्रकार से है। ओम नमो आदेश गुरु को सिद्ध माता स्तंभनी मोहिनी वशीकरणी अमुकम मोहिनी मम वश्य करी करी इच्छित कार्यम पूर्ति कुरु कुरु स्वाहा। एक बार और सुन लीजिए मंत्र को। ओम नमो आदेश गुरु को सिद्ध माता स्तंभिनी मोहिनी अमुकम मोहिनी मम वश्य करी करी इच्छित कार्यम पूर्ति कुरु कुरु स्वाहा। एक बार दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ। ओम नमो आदेश गुरु को सिद्ध माता स्तंभनी मोहिनी वशीकरणी अमुकम मोहिनी मम वश्य करी करी इच्छित कार्यम पूर्ति कुरु कुरु स्वाहा। इसमें स्फटिक माला का प्रयोग किया जा सकता है। यदि आप समूह को संबोधित सम्मोहित करना चाहते हैं, सर्वजन को सम्मोहित करना चाहते हैं, तो एक अच्छी स्फटिक माला लेकर प्रतिदिन इस मंत्र का 108 बार रोज जाप करें। शुक्रवार से प्रारंभ करना है और उस माला को प्रतिदिन अपने गले में एक दो घंटे के लिए धारण करना है। तो आप देखेंगे कि उसके प्रभाव से सभी लोग आपकी बात मानने लगे हैं, सम्मोहित होने लगे हैं। इसमें जो सिंदूर हमारे कार्यालय से भेजा जाएगा, उसमें ही चौराहे या तिराहे की धूल मिलानी है। बाजार से सिंदूर नहीं लेना है, क्योंकि जो सिंदूर हमारे कार्यालय से भेजा जाएगा वह सिद्ध करके भेजा जाएगा। उसमें ही चौराहे या तिराहे की धूल मिलानी है। धन्यवाद। जय गुरुदेव।